Hello friends, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। और इससे पिछले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था mathematics का मीनिंग एंड नेचर। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या तो आप हमारी प्लेलिस्ट पे भी जाके देख सकते हैं। और आज का हमारा क्वेश्चन रहेगा historical development of mathematics in Indian context. तो आपको यहाँ पे ऐतिहासिक विकास में जिस तरह से गणित का विकास हुआ है उसको यहाँ पे दर्शाना है। तो अनेक काल में यहाँ पे अनेक तरह से विकास किया गया गणित का, वही आज के वीडियो हम देखेंगे और यही हमारा क्वेश्चन भी है। तो देख सकते हैं सबसे पहले लिखा हुआ गणित का विकास। मनुष्य की उन्नति व सभ्यता के विकास में गणित का महान योगदान रहा है। गणित सभ्यता का प्रतीक है। हमारे देश में प्रारंभ से ही गणित को महत्वपूर्ण विषय माना जाता रहा है। वेदांग ज्योतिष में गणित की महत्ता पर प्रकाश डालते हुए लिखा है। महत्ता मतलब इसका महत्व। उसके बाद इन्होंने लिखा है प्रकाश डालते हुए, जिस प्रकार मयूरों की शिखाएं और सर्पों की मणियां शरीर में सर्वोपरि स्थान पर विराजमान है, उस प्रकार वेदों के सब अंगों तथा शास्त्रों में गणित वीरोमणि है। उसके बाद यहाँ पे है भारतीय गणित का शुभारंभ ऋग्वेद से होता है। गणित के इतिहास को मुख्य रूप से पांच कालों, पांच काल खंडों में विभक्त किया गया है। सबसे पहला हमारा आदिकाल 500 ईस्वी पूर्वी तक, तो इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल में। वैदिक काल में आपका 1000 ईस्वी पूर्वी तक होगा और उत्तर वैदिक काल में 1000 ईस्वी पूर्वी से 500 ईस्वी पूर्वी तक, तो इसको डिक्रीजिंग में लिखा जाता है। उसके बाद है इसका भी दो पार्टों में भाग किया गया इसको, शुल्ब एवं वेदांग ज्योतिष काल, सूर्य प्रज्ञाप्ति काल। उसके बाद सेकंड है इसमें पूर्व मध्य काल, ये है 500 ईस्वी पूर्व से 400 ईस्वी पूर्व। उसके बाद मध्यकाल अथवा स्वर्ण काल 400 ईस्वी से 1200 ईस्वी तक। फिर है उत्तर मध्यकाल 1200 ईस्वी से 1800 ईस्वी तक। वर्तमान काल 1800 ईस्वी के पश्चात। तो सबसे पहला था हमारा आदिकाल। तो इसमें देखेंगे इस काल में अंक गणित एवं बीज गणित को स्थापित किया जा चुका था। और पहला पार्ट में था इसका वैदिक काल। इस काल में शून्य तथा दाशमिक स्थान मान पद्धति का आविष्कार गणित के क्षेत्र में भारत की अभूतपूर्व देन है। अरब के लोग एक से नौ तक के अंकों को हिंदसा कहते हैं। उसके बाद है उत्तर वैदिक काल, शुल्ब एवं वेदांग ज्योतिष काल। शुल्ब सूत्रों में रेखा गणित के सूत्रों का विकास एवं विस्तार उपलब्ध है। बोधायन, आपस्तम्ब और कात्यायन इस काल के प्रसिद्ध सूत्रकार हैं। उसके बाद बी पार्ट में है सूर्य प्रगति प्रगति काल। इस काल की प्रमुख कृतियाँ सूर्य प्रगति और चंद्र प्रगति हैं, जो जैन धर्म के प्रसिद्ध ग्रंथ हैं। बौद्ध साहित्य में भी गणित को पर्याप्त महत्व दिया गया है। इसमें गणित को गणना तथा उच्च गणित दो भागों में बांटा गया है। फिर है सेकंड पॉइंट, पूर्व मध्यकाल। इस काल में क्या होता है? इस काल में लिखी गई पुस्तकों में वक्षानी गणित, सूर्य सिद्धांत और गणित अनुयोग के कुछ पन्नों को छोड़कर शेष कृतियाँ नष्ट हो चुकी है। सूर्य सिद्धांत में त्रिकोणमिति यानी कि ट्रिग्नोमेट्री का विस्तृत विवर विवरण मिलता है। इसमें साइन, कोसाइन आदि का मान दिया गया है। भारतीयों ने त्रिकोणमिति का प्रयोग ग्रहों की स्थिति, गति आदि के निर्धारण में किया। थर्ड पॉइंट में मध्यकाल अथवा स्वर्णकाल। मध्यकाल को भारतीय गणित का स्वर्ण युग कहा जाता है क्योंकि इस काल में आर्यभट्ट प्रथम, द्वितीय, ब्रह्मगुप्त, भास्कर, महावीराचार्य जैसे अनेक महान एवं सर्वश्रेष्ठ गणितज्ञ हुए। वेदों में जो सिद्धांत, नियम एवं विधियाँ सूत्र रूप में हैं, वे इस युग में जनसाधारण के समक्ष आई। उसके बाद है उत्तर मध्यकाल। इस काल की प्रमुख देन प्राचीन ग्रंथों पर टीकाएँ हैं। इस युग में केरल के एक गणितज्ञ नीलकंठ ने 1500 ईस्वी में आर का मान ज्ञात किया। इस सूत्र का उल्लेख मलयालम पांडुलेख मुक्तिभास में भी किया गया है, जिसे हम ग्रेगरी श्रेणी के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे पाँचवें नंबर पे वर्तमान काल यानी कि प्रेजेंट में। इस युग में गणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण अनुसंधानों तथा सिद्धांतों का प्रतिपादन हुआ, जिससे गणित को नई दिशा प्राप्त हुई। इस युग में श्री रामानुजन का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। रामानुजन के अतिरिक्त इस युग में नरसिंहा, बापू देव शास्त्री, स्वामी कृष्ण तीर्थ जी महाराज तथा सुधाकर द्विवेदी के नाम प्रमुख है। तो यही था हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ mathematics. तो यहाँ पे आसान भाषा में इसको लिखा पढ़कर समझ सकते हैं। और बाकी आप जो भी यहाँ पे वीवीआई है उसका प्लेलिस्ट बना दिया गया, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेके नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching this video.